हेलो फ्रेंड्स, आज हम अपना Map Work स्टार्ट कर रहे हैं। तो देखिए, आज हम अपने मैप के अंदर हम भारत की मिट्टियों के बारे में पढ़ेंगे। तो हमारे भारत के अंदर अलग-अलग प्रकार की मिट्टियाँ पाई ज-, पाई गई हैं। तो जो मिट्टियाँ हैं हम उनको मैप के ऊपर डिस्कस करेंगे। आप इसको ध्यान से देखिए, मैं आपको एक-एक करके सारी मिट्टियाँ, सारी सोइल्स आपको इसके अंदर बताऊंगी। आप उसको ध्यान से देखिएगा और उसको अच्छे से समझने की कोशिश कीजिएगा। तो भारत के अंदर हमारी सिक्स टाइप की, छह प्रकार की मिट्टियां पाई गई हैं। Mountain soil, alluvial soil, red soil, black soil, laterite soil और डेजर्ट सोइल। तो अब हम इसको इंडिया के, भारत के मैप के ऊपर अब हम इनको अलग-अलग इनका डिस्ट्रीब्यूशन देखेंगे कि भारत के मैप के अकॉर्डिंग जो अलग-अलग प्रकार की जो मिट्टियां हैं वो भारत के किन-किन राज्यों के अंदर, किन-किन स्टेट में कौन-कौन सी मिट्टियां पाई जाती हैं। तो आप सबसे पहले एक मैप ले लीजिए भारत का और इसके ऊपर हेडिंग डाल दीजिए। देखिए हम, अ, मैं मैप को, अ, यूज, इसके ऊपर शो करने के लिए अलग-अलग कलर को यूज कर रही हूँ। तो देखिए मैंने ये अलग-अलग कलर यूज किए हैं, आप अपनी मर्जी से कोई भी कलर यूज कर सकते हैं। ओके, हम बाउंड्री करेंगे इन कलर से और हम इसके अंदर फिल करने के लिए और इसको हम फिल करने के लिए इसके अंदर हम इन अलग-अलग कलर्स के क्रेयॉन्स को यूज करेंगे। आप जो चाहो आप अपनी पसंद से किसी भी तरीके से इसे यूज कर सकते हैं। ओके, now let's start. सबसे पहले हम इसके अंदर इसकी हेडिंग डालते हैं। तो हेडिंग क्या होगी इसकी? Soils of India, soils of India. Okay, आप इसके अंदर ये इस तरीके से हेडिंग डाल दीजिए। हम भारत के अंदर जो अलग-अलग प्रकार की मिट्टियां हैं उसके बारे में डिस्कस करते हैं। तो देखिए सबसे फर्स्ट हम स्टार्ट करते हैं। सबसे पहली है हमारी माउंटेन सोइल। तो देखिए जो माउंटेन सोइल है उसे फॉरेस्ट सोइल भी कहा गया है। तो जो माउंटेन है वो ब्राउन कलर में होते हैं। आप वैसे इसके अकॉर्डिंग कलर लेना चाहो इसका अकॉर्डिंग ले सकते हो, अदरवाइज आप किसी भी तरीके के कलर इसमें यूज कर सकते हैं एज you wish. तो देखिए हम, मैं सबसे पहले बाउंड्री कर रही हूँ जहां पर माउंटेन सोइल पाई गई है। तो देखिए जैसे मैंने आप, अपनी पहले की वीडियोस डाली थी मैप की, उसी तरीके से हम इसकी पहले क्या है, पहले बाहर बाउंड्री कर रहे हैं। मैंने इससे पहले मैं मैप की लगभग 15 वीडियोज इसके अंदर डाल चुकी हूँ। अगर किसी भी की भी मिस हो गई है कोई वीडियो देखनी तो आप मेरे चैनल को ओपन करके आप उसमें सारी वीडियोस देख सकते हो, उसमें आपको सारी वीडियोस मिलेंगी। मैंने इसके अंदर स्टेट्स की, स्टेट कैपिटल की भी वीडियो डाली हुई है, यूनियन टेरिटरीज की भी, नेबरिंग कंट्रीज की, और इसके अलावा मैंने बहुत सारी जो हमारे रेनफॉल है इंडिया के अंदर डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ रेनफॉल है, माउंटेन्स हैं, वो उस टाइप की वीडियोस भी मैंने बनाकर आप लोगों के लिए डाली हैं। तो आप लोगों को जो अच्छी लगे, जो आप चाहे इसमें से देख सकते हैं। तो देखिए सबसे पहले ये हमारा जम्मू कश्मीर और लद्दाख, ये दोनों ही इसके अंदर आ गए हैं, ये दोनों यूनियन टेरिटरी हैं। आगे देखिए इसके अंदर ये हमारा कौन सा आ गया है ये स्टेट? हिमाचल प्रदेश, ये आ गया है उत्तराखंड। ओके, ये दोनों स्टेट आ गए हैं इसके अंदर। ब्राउन कलर को ही यूज कर रहे हैं हम। आगे देखिए जो सिक्किम है, ये सिक्किम आ गया है इसके अंदर, और थोड़ा सा एरिया अरुणाचल प्रदेश का आता है। जो इसका ये वाला इतना सा एरिया है जो अरुणाचल प्रदेश का माउंटेन एरिया में आता है। ओके, ये हमने कर दिया है। अब, अब इसके अंदर हम ब्राउन कलर से हमने बाउंड्री की है, तो हम इसके लिए ब्राउन कलर का ही क्रेयॉन लेंगे और ब्राउन कलर के क्रेयॉन से हम इसको फिल करेंगे। तो देखिए इस तरीके से आपको फिलिंग करनी है इसमें। आप इसको पूरा फिल कर दीजिए, नीट एंड क्लीन करना है आपको, बाहर नहीं निकालना है। ये देखिए हमने इसको पूरी तरीके से इसको कर दिया है हमने। इस तरीके से आप ब्राउन कलर से इसकी बाउंड्री कीजिए और आप इसको, आपको इसके अंदर स्टेट के नेम लिखने की जरूरत नहीं है, बस आप इसको इसके अंदर ऐसे इस तरीके से शो करोगे। ये देखिए ये हमारा माउंटेन सॉइल रेडी हो गया है। ओके, इन इन एरियाज के अंदर भारत में माउंटेन सॉइल पाई जाती है। ओके, ये इस तरीके से हमने कर दिया। इसको ध्यान से देखना। अब देखिए नेक्स्ट हमारा आता है, अब हम करेंगे next alluvial soil. Alluvial soil के लिए आप कोई भी कलर ले सकते हैं। मैंने इसके लिए पैरेट कलर यूज किया है। तो देखिए इसको ध्यान से देखिएगा, एलुवियल सोइल कहाँ कहाँ से स्टार्ट हो रही है। पूरा ये वाला स्टेट आ रहा है हमारा पंजाब, ये पूरा हरियाणा। ओके, अब देखिए थोड़ा सा ध्यान से देखना इसको, इसमें कहीं कहीं पर ये बीच बीच में मिक्स आ रहा है। तो देखिए गुजरात का जो ये वाला एरिया है, जिस तरीके से मैं कर रही हूँ उसी तरीके से आप लोगों को करना है। जो ये वाला इसके बाउंड्री के पास वाला जो एरिया है, यहाँ पर क्या है, सारी ये आपकी एलुवियल सोइल पाई गई है। इसके बाउंड्री के पास पास वाला एरिया करना है पूरा, और ये यहाँ से ये हाफ, और जो ये हाफ एरिया है इसको यहाँ से टच कर दीजिए। ये वाला जो एरिया है ये भी एलुवियल सोइल का है, और थोड़ा सा राजस्थान का एरिया है। ये इस तरीके से नीचे वाला पूरा एरिया लेना है आपको, ये यहाँ तक इसको टच कर देना है, और यहाँ से इतना एरिया, और ये इसको इस तरीके से देखो, इसको ध्यान से देखना। ये वाला सारा एरिया क्या है, ये वाला पूरा एरिया है। और इसके अलावा इधर आ जाइए, पूरा उत्तर प्रदेश, उत्तर प्रदेश कंप्लीट लेना है इसमें। ये देखिए इधर ये बिहार, बिहार पूरा कंप्लीट लेना है हमको।
इधर से इसकी बाउंड्री कर दीजिए। थोड़ा सा एरिया ये हमारा, ये वेस्ट बंगाल का जो ऊपर वाला एरिया थोड़ा सा ये वाला लेना है, थोड़ा सा एरिया, और ये वाला पूरा एरिया। ओके, ये वेस्ट बंगाल का ही एरिया है, और थोड़ा सा बीच में हाफ हमको आसाम का लेना है इसमें। ये इस तरीके से थोड़े से एरिया में एलुवियल सोइल भी आ रही है। वैसे तो देखिए जो मिट्टी है हर जगह थोड़ी थोड़ी मिट्टी, हर प्रकार की मिट्टी पाई गई है, लेकिन जो मेजर है, जो मेन मेन है, हम इसमें वही कर रहे हैं। वेस्ट बंगाल में लगभग पूरा ही आ रहा है आपका, थोड़ा सा एरिया है जिसमें अलग तरह की मिट्टी पाई गई है, पूरा वेस्ट बंगाल इसमें आ रहा है। ठीक है, ये थोड़ा सा एरिया हमने छोड़ दिया है। इधर ही अब ये कोस्टल आ गया है, ये जो कोस्टल प्लेन है इसके साथ साथ भी सारे में एलुवियल सोइल ही पाई गई है, तो इसके साथ साथ भी ये थोड़ा थोड़ा आपको एलुवियल सोइल ही दिखाना है। ये नीचे तमिलनाडु तक ले आइए इसको, ये देखिए ये इस प्रकार से इन इन एरियाज के अंदर क्या है, एलुवियल सोइल पाई गई है। अब हम इसके अंदर, अब देखिए इसके अंदर हम शेडिंग कर रहे हैं। अब आप इसको पूरा फिल कीजिए, इसको थोड़ा सा केयरफुली करना है। ये दिल्ली भी आपका इसी में आ जाएगा। ओके, जब हमारा ये मैप कंप्लीट हो जाएगा तब आप देखना इसे बहुत ही खूबसूरत लगेगा और बहुत ही इसमें क्लीनलीनेस आएगी। आपको बिल्कुल जल्दबाजी नहीं करनी है, आराम से करना है इसको। आप इसको इस तरीके से पूरा फिल कर दीजिए, इससे क्या है हमें डाउट नहीं रहेगा कुछ भी। इसको हम पूरा कंप्लीट कर देते हैं। ये देखिए थोड़ा सा ये अरुणाचल प्रदेश का एरिया आ गया है। ओके, वो पूरा ये वेस्ट बंगाल, इधर ये बांग्लादेश है, इसको तो हम छोड़ देंगे क्योंकि ये हमारी अदर कंट्री में आ गया। पूरा वेस्ट बंगाल हो गया है। इधर से ही पूरा जो कॉर्नर्स वगैरह रह गए उसको अच्छे से कर लीजिए। ओके, देखिए अब ये जो पूरा कोस्टल एरिया है इसके अंदर भी, इसको भी हम इस तरीके से साइड साइड से कर देंगे इसको भी कंप्लीट। ये देखिए अब इधर आ जाइए, इधर देखो ये वाला एरिया है, इसके अंदर भी करना है। इस एरिया के अंदर भी एलुवियल सोइल है। ओके, इसको थोड़ा सा ध्यान से करना है। इसमें इस एरिया में यहाँ तक है, राजस्थान का भी थोड़ा सा एरिया आ रहा है इसमें। ओके, अब इसको गुजरात में देखिए, इसको गुजरात में थोड़ा ध्यान से करना। गुजरात में ये वाला एरिया आ रहा है, इसका एलुवियल सोइल इस एरिया में आ रही है।
और थोड़ा सा ये नीचे कॉर्नर पर आ रही है, नीचे नीचे बाउंड्री पर ये एलुवियल सोइल ही आ रही है। बीच में तो थोड़ा सा एरिया इसको छोड़ देना है ब्लैंक। ये मैं बताती हूँ अभी यहाँ पर कौन सी मिट्टी पाई गई है। ये देखिए, ये इस तरीके से आपको ये एलुवियल सोइल इसमें फिल करना है। ओके, अब देखिए, अब हम नेक्स्ट सोइल करते हैं। अब हम करेंगे नेक्स्ट रेड सोइल। अब रेड सोइल में देखिए सबसे ज़्यादा जो मैक्सिमम एरिया आ रहा है हमारे भारत में वो रेड सोइल का ही आ रहा है। तो देखिए हम इसके अंदर भी हम पहले बाउंड्री करते हैं। तो जो जो हमारे बच गए हैं रिमेनिंग जो मिट्टी है वो हम इसके अंदर करेंगे। ये देखिए हम बाउंड्री कर रहे हैं इस साइड के जो जितने भी ईस्ट, ये जो सेवन सिस्टर्स हैं उन सभी के अंदर क्या है, रेड सोइल ही पाई गई है। सभी सेवन सिस्टर्स में रेड सोइल पाई गई है। तो आप इसको कंप्लीट कीजिए। इधर ये मेघालय है और ये पूरा एरिया किसका है, रेड सोइल का है। इधर आ जाइए अब, इधर देखो ये यहाँ से लेकर यहाँ तक आगे रेड सोइल ही है। थोड़ा सा एरिया इसका आ रहा है। ओके, यहाँ पर तो बाउंड्री हो ही गई थी ये। ओके, ये है। अब देखिए बीच बीच में ये वाला जो एरिया है ये रेड सोइल का है। इधर से ये थोड़ा सा एरिया रेड सोइल और ये नीचे पूरा एरिया रेड सोइल का ही है। ओके, और नीचे वाला पूरा कंप्लीट ये रेड सोइल का है और थोड़ा सा कोस्टल में अलग आएगा। ये आपका पूरा है रेड सोइल। ओके, अब इसके अंदर हम रेड कलर से इसकी शेडिंग करेंगे। तो देखिए इसको केयरफुली करना है। ये देखिए अलग अलग करने से क्या है, हमें ये क्लैरिटी हो जाएगी, ये हमें क्लैरिफाई हो जाएगा कि हमको कौन सी मिट्टी कहाँ पर किस स्टेट के अंदर हमें फिल करनी है। तो जो मैक्सिमम वो है सोइल है वो हमारे भारत के अंदर रेड सोइल ही पाई गई है। ये देखिए पूरा एरिया ये रेड सोइल का है। इस तरीके से आपको ये रेड कलर करना है इसमें।
ये छोटी क्लास के स्टूडेंट्स के लिए, बड़ी क्लास के लिए, कोई नेट की तैयारी कर रहा है, कोई एच टेट की तैयारी कर रहा है, उन सभी के लिए बहुत ही फ्रूटफुल है ये, क्योंकि जो सोइल से रिलेटेड क्वेश्चंस हैं वो हर उसमें पूछे जाते हैं। हर एक प्रकार के किसी भी आप एग्जाम में बैठ जाओगे तो वहाँ पर सोइल से रिलेटेड क्वेश्चंस, मैप्स वगैरह आपसे जरूर पूछे जाएंगे। तो बहुत ही आपके लिए यूज़फुल है। आपको इसको अच्छे से देखना है। एक बार में समझ नहीं आती है, आप इसको दोबारा देखिए, तब आपको जरूर अच्छे से इसको ये समझ में हो जा, आ जाएगा, आपको क्लियर हो जाएगा ये। ओके, ये देखिए, ये है इस एरिया के अंदर रेड सोइल पाई गई है, इसको ध्यान से देखिए। अब चलिए हम नेक्स्ट सोइल पर चलते हैं। अब आती है ब्लैक सोइल। तो देखो ब्लैक सोइल, इसके लिए हम ब्लैक कलर ही यूज कर रहे हैं। देखिए जो ये वाला एरिया बच गया था, ये वाला किसका है, ब्लैक सोइल का। गुजरात का जो नीचे वाला थोड़ा सा एरिया था, थोड़ा सा यहाँ पर पाई गई है ब्लैक सोइल। ओके, बाकी अब मैं इसमें दिखा रही हूँ आप लोगों को, जो बाकी जो ये वाला एरिया है, ये बचा हुआ जो रिमेनिंग एरिया है वो सारा किसका है, सारा ब्लैक सोइल का ही है। ओके, अब आप यहाँ पर इसमें बचे हुए एरिया में ब्लैक सोइल फिल कर दीजिए। ये देखिए, इसके अंदर पूरे एरिया में है। इसके अलावा कहीं कहीं थोड़ी थोड़ी है, यहाँ पर इस तरीके से आप शो कर दीजिए, कहीं कहीं पे थोड़ी थोड़ी ब्लैक सोइल है, वो तो इसको अलग से याद करने की वो नहीं है, आपको बस बन ऐसे हल्के हल्के कहीं कहीं पर दिखा दीजिए, ठीक है। अब इसके अंदर हम ब्लैक कलर यूज करेंगे। देखिए अब ब्लैक क्रेयॉन से करेंगे हम इसको, इसको भी आप इसी तरीके से फिल कर लीजिए। ये मान के चलिए जो हमारा इंडिया का जो ये वेस्टर्न एरिया है और जो मिड एरिया है, इसके अंदर क्या है, ब्लैक सोइल ही पाई गई है। मैं आपको उसी के अकॉर्डिंग ब्लैक, जैसे ब्लैक सोइल है तो ब्लैक कलर से, रेड सोइल है तो रेड कलर से, ताकि आपको लर्निंग में परेशानी ना हो।
ये देखिए, थोड़ा सा एरिया ये गुजरात का है जहाँ ब्लैक सोइल पाई गई है और थोड़ा सा ऊपर ये ये वाला एरिया है। ओके, ये सारा एरिया है ब्लैक सोइल का, ठीक है। अब देखिए, अब हमारे पास नेक्स्ट आती है लेटराइट सोइल। तो देखिए लेटराइट सोइल के लिए जो लेटराइट सोइल है वो हमारे भारत के अंदर बहुत ही कम एरिया में पाई गई है। एक तो देखिए ये वाला एरिया लेटराइट सोइल का, थोड़ा सा एरिया है, थोड़ा सा एरिया ये वाला है, कहीं कहीं पर है ये वाला लेटराइट सोइल, थोड़ा सा ये वाला एरिया है। इस तरीके से आपको कहीं कहीं पर शो करना है इसे। थोड़ा सा ये वाला एरिया है और ये जो हमने कोस्टल जो एरिया छोड़ा था ये वाला एरिया, ये वाला भी किसका है, लेटराइट सोइल का ही है। ओके, थोड़े थोड़े एरिया के अंदर ही है। इसमें ग्रीन कलर रह गया था, इसमें ग्रीन कर दीजिए। अब देखिए हम इसके लिए हम इसमें कलर कर रहे हैं। ये है हमारी लेटराइट सोइल। ओके, ये बहुत कम है हमारे भारत के अंदर, थोड़ा सा ये वेस्टर्न कोस्टल प्लेन में है बस ये ये इस तरीके से थोड़े थोड़े एरिया में ये लेटराइट सोइल पाई गई है। ओके, देखिए बस ये इतना ही है लेटराइट सोइल का। अब हमारे पास लास्ट आता है, हमारा लास्ट एरिया हमारा बचता है, लास्ट मिट्टी हमारे पास बचती है डेजर्ट सोइल की। तो देखिए डेजर्ट सोइल डेजर्ट एरिया के अंदर दिखा रहे, जो राजस्थान वाला एरिया है उसके अंदर डेजर्ट सोइल पाई गई है। बस डेजर्ट सोइल और कहीं भी नहीं है, सिर्फ राजस्थान के एरिया में ही आपको इसे शो करना है। ये सिर्फ राजस्थान में ही पाई गई है, पाई जाती है। जो डेजर्ट सोइल है वो सिर्फ, जिसके नाम से ही पता लग रहा है डेजर्ट, तो ये सिर्फ डेजर्ट एरिया में ही होगी। और जो भारत के अंदर जो थार डेजर्ट है वो कहाँ पर है, वो राजस्थान में ही है। तो इसलिए आपको पूरे राजस्थान के अंदर लगभग क्या है, डेजर्ट सोइल ही पाई गई है। तो ये हमारी डेजर्ट सोइल है। ओके, ये देखिए ये हमारा मैप कंप्लीट हो गया है। देखिए मैंने पूरा आपको इसका डिस्ट्रीब्यूशन दिखा दिया है कि भारत के अंदर जो सोइल डिस्ट्रीब्यूशन है वो किस प्रकार से है। देखिए सारे स्टेट्स इसके अंदर कवर हो गए हैं। ओके, अब हम इसके अंदर देखिए नीचे यहाँ पर इसका एक की बनाएँगे जिससे सब कुछ शो हो जाए कि कौन सी किस कलर के लिए हमने किसको यूज किया है। तो सबसे पहले देखिए हमने कौन सी की थी, सबसे पहले हमने की थी माउंटेन सोइल। ओके, तो माउंटेन सोइल के लिए हमने ब्राउन कलर यूज किया था। तो आप यहाँ पर अलग अलग की बना दीजिए। तो ब्राउन कलर से ही आप इसको इस तरीके से छोटा सा रेक्टेंगुलर और यहाँ पे लिख दीजिए माउंटेन।
Mountain soil. Okay, अब नेक्स्ट हमने किया था एलुवियल सोइल। एलुवियल सोइल हमने किया था पैरेट कलर से, तो आप यहाँ पर छोटा सा पैरेट कलर का बॉक्स बना दीजिए। ये है एलुवियल, एलुवियल सोइल। आप अपनी कलर मर्जी से कोई भी कलर यूज कर सकते हैं। नेक्स्ट है रेड, रेड सोइल, तो रेड के लिए हमने रेड कलर यूज किया है, तो हम यहाँ पर लिख देंगे रेड सोइल। ओके, अब देखिए नेक्स्ट है हमारी ब्लैक सॉइल, तो ब्लैक के लिए हमने ब्लैक कलर यूज किया है, तो आप यहाँ पर ब्लैक कलर से लिख दीजिए ब्लैक सॉइल। ओके, नेक्स्ट है हमारी लेटराइट सॉइल, तो लेटराइट के लिए हमने डार्क ब्लू कलर को यूज किया है, तो आप यहाँ पर एक रेक्टेंगल बॉक्स बनाइए और इधर लिख दीजिए लेटराइट, लेटराइट सॉइल। और लास्ट है हमारी डेजर्ट, उसके लिए हमने येलो कलर यूज किया है, तो आप येलो कलर से लिख दीजिए डेजर्ट, डेजर्ट सॉइल। ओके, ये देखिए हमारा ये मैप कंप्लीट हो गया है। एक बार इस मैप को आप अच्छे से देख लीजिए, कंप्लीट मैप है ये। हमारे भारत की जो अलग-अलग प्रकार की मिट्टियां हैं वो इसके अंदर बताई गई हैं। ओके, इसको देख लीजिए, ये मैप आपका कंप्लीट हो गया है। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी है तो आप इसे लाइक, लाइक कीजिए, इसे शेयर कीजिए और इसे सब्सक्राइब करना न भूलिए। मैं आपके लिए और ऐसी ही अच्छी अच्छी वीडियो लेकर आऊँगी। Okay, thank you.